जय हिंद सभी को। बेटा सबसे पहले तो आप सभी का हार्दिक अभिनंदन और स्वागत। और बच्चे बहुत दिनों से कह रहे थे कि सर हिंदी के पेपर का भी आप लोग कुछ इंपॉर्टेंट से बता दो तो मैं प्रयास कर रहा हूँ उसके लिए। ये देखिए BA part second sorry BA part second semester first year का। इसके कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक के ऊपर हम लोग डिस्कस करेंगे। आप यहाँ पर सब जानते हो कि खंड ए जो है इसमें दो दो नंबर के दस क्वेश्चन आते हैं और ये बीस नंबर का है और दूसरे सेक्शन में जो है सोलह सोलह नंबर के आपको पाँच क्वेश्चन करने हैं। तो एक तो पेपर कैसे हल करना है, जैसे व्याख्या पूछी है ना तो व्याख्या आपको पूरी करनी है। पहले प्रसंग कि वो किस चैप्टर से लिया है, किसने कहा है, क्या कहा है, किसके बारे में कहा है, और फिर पूरी व्याख्या करनी है उसकी। तो इस तरीके से आपको ये सीखना है कि लिखना कैसे है। देखिए, अब मेरा ये मानना है कि जब आप बात कर रहे हो तो ये दो यूनिट जो है ना, वो तो आपकी थ्योरी की है। तो एक तो कहानी के स्वरूप और तत्व कौन कौन से होते हैं, ये एक क्वेश्चन बनता है। एक उपन्यास विधा के प्रमुख स्वरूप क्या है और उसके तत्व कौन कौन से, तो ये आप लोग देखोगे। और एक हिंदी कहानी और उपन्यास का जो इतिहास है, इसको लेकर के एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन बनेंगे एक्चुअली। एक तो हिंदी कहानी का इतिहास और एक उपन्यास का इतिहास। तो दोनों के इतिहास को लेकर के एक सीक्वेंस से डेट और जो कालखंड है ना, उसको ऐसे सेट करना है आपको ईयर वाइज कि इससे इतने तक, इससे इतने तक, इससे इतने तक, इससे इतने तक, कौन कौन प्रमुख हुए उसके दौरान, कौन कौन सी प्रमुख कहानियाँ हुई, इस तरीके से आपको आंसर लिखने हैं, जिससे कि बहुत फ़ायदा आपको मिलेगी। यूनिट थ्री जो है पूरी गुनाहों के देवता, बहुत फेमस उपन्यास है धर्मवीर भारती का। तो इसको लेकर के आप लोग जहाँ से भी पढ़ रहे हो वहाँ क्वेश्चंस दे रखे होंगे, तो वो देख लेना। यूनिट यदि सेकंड की हम लोग बात करें तो मुझे लगता है कि एक तो डिप्टी कलेक्टर जो अमरकांत, डिप्टी कलेक्टरी जो अमरकांत की है, इसमें से एक क्वेश्चन ज़रूर आपके एग्जाम में आता है, तो एक तो ये देख करके जाएं आप लोग। एक मुझे लगता है कि आ, मेहंदी के फूल से भी क्वेश्चन ज़रूर आता है। आ, एक आप ये देख लेना, ये एक एक नंबर में ज़रूर पूछा जाएगा कि आ, किसने कौन सा लिखा है। जैसे यशपाल ने पर्दा, उषिया प्रमदा ने वापसी, अमरकांत की डिप्टी कलेक्टरी, यादवेंद्र शर्मा की मेहंदी के फूल, चंद्रहास शर्मा की गुलेरी। तो ये ये इनके नाम जरूर याद कर लेना, ये दो दो नंबर में आने की संभावना है। आ, इसके अलावा मुझे लगता है कि आ, उसने कहा था कि ऊपर भी मैंने काफ़ी बार क्वेश्चन हिंदी में देखे, तो आप ये तीनों को पढ़ लोगे तो 16 नंबर का एक क्वेश्चन आपको 100% मिल जाएगा, ऊपर के दोनों आप छोड़ सकते हो। यूनिट फर्स्ट फिर बहुत बड़ा बन जाता है मेरे हिसाब में। आ, मुझे लगता है कि एक तो आपको प्रेमचंद की जो ठाकुर का कुआं है, तो एक क्वेश्चन तो यहाँ से बनता है ठाकुर का कुआं से, और इसके अलावा बाकी चार में से कोई एक बनता है। तो एक तो आप लोग ठाकुर का कुआं में से बहुत अच्छे से रीड करें।
इसके अलावा जो मैं ये कहना चाह रहा हूँ कि ठाकुर का कुआँ के अलावा आप लोग जो जय यह एक तो जयशंकर प्रसाद का आकाशदीप भी देख करके जाएँ, क्योंकि यहाँ से भी एक प्रश्न के आने की संभावना है। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग थोड़ा सा देख लें। बंग महिला दुलाली दुलाई बाई वाली में से भी कई बार क्वेश्चन आता है, तो इसको थोड़ा सा देख लें और अच्छे से लिखें और राइटिंग का ध्यान रखें, पेपर पूरा करें, तीन घंटे बैठे, ये बहुत सारी चीज़ें हैं जिनका आपको ध्यान रखना है। आप सभी को शुभकामनाएं, ऑल द बेस्ट और good luck. Thanks to all of you. Thank you बच्चों।